हे फ्रेंड्स तो क्विक रिव्यू में बात करते हैं हाँ काफी लेट दिल्ली क्राइम्स के सीजन टू के बारे में, जिस सीजन को रिलीज के साथ ही मैंने देखा था। और हाँ इसे देखकर मैं आपको कह सकता हूँ कि आप इस शो को पहले की तरह फैमिली के साथ देख सकते हैं, अगर उनके साथ ब्रूटैलिटी बैठकर देखने के लिए जमती है तो। बाकी पहले सीजन के मुकाबले में सीजन टू के एपिसोड्स को कम रखा गया है, जिसका फीडबैक लेते हुए मुझे लगता है उन्होंने पांच एपिसोड डालकर ठीक ही किए हैं, जिनमें से हर एक एपिसोड की लेंथ चालीस से पचास मिनट के आसपास की है, जिस लेंथ में हमारे सामने बहुत कुछ प्रोवाइड किया जाता है, ताकि आप इस शो की प्रेजेंटेशन के साथ पूरी तरीके से ग्रिप होकर इस पूरे शो को खत्म कर दे। हालांकि शो बहुत ही फास्ट पेस पर बनाया गया है, जिसके चलते आपको इन चीजों का बिल्कुल भी एहसास नहीं होता कि शो में अच्छा क्या है और बुरा क्या। लेकिन फिर भी ऑनेस्टी के नाम पर अगर उन चीजों को भी देखा जाए तो सॉरी टू से सीजन वन के मुकाबले में सीजन टू बिल्कुल भी इम्प्रेसिव नहीं है। या फिर कहूँ ये शो भी एक टिपिकल सा क्राइम शो बन गया है, जिसे आप टाइम पास के तौर पर एक बार तो बैठकर देख सकते हो। जिसकी अब कुछ पॉजिटिविटी की बात कर ले नेगेटिविटी से पहले, तो वो है सभी एक्टर्स की बहुत ही जानदार परफॉर्मेंस, जिसमें पहले के सीजन की तरह हर एक एक्टर अपना बेस्ट से भी बेस्ट देने की कोशिश कर रहा है। इसके अलावा कुछ एक्टर्स को थोड़े से रोल के लिए ही सही बुलाकर टीम की तरफ से अच्छा किया गया है, ताकि ये टीम बिल्कुल भी ना टूटे। रीजन ऑब्वियसली सिंपल ही है, क्योंकि सीजन वन को देखने के बाद ऑडियंस सीजन टू में भी इन्हीं कैरेक्टर से कनेक्ट करना चाहेगी, तो शायद उसी चीज को मेकर ने ध्यान में रखकर इस शो की फ्रिक्शन कहानी को बिल्ड कर कर पहले से इसका पूरा का पूरा नाता ही तोड़ दिया। हालांकि पहले सीजन से इसका कोई भी लेना देना नहीं है, सिवाय कैरेक्टर्स की कंटिन्यूटी की स्टोरी के अलावा, जिनकी सिचुएशन को दिखाने में इस शो ने अपने फिर से टाइम को खर्च कर दिया। लेकिन अभी बात फिलहाल तो चल रही थी इसकी पॉजिटिविटी की, तो इनमें से एक नाम आपको बहुत ही ज्यादा शाइन होता हुआ नजर आएगा, यानी कि एक एक्ट्रेस की परफॉर्मेंस, जो कि बेसिकली इस शो की स्पॉइलर भी है, इसलिए मैं बस आपको उस एक्टर का नाम बताता हूँ जो कि Tillotama Shome है। बाकी उनका कैरेक्टर क्या है क्या नहीं वो तो आप सीरीज देखोगे तो समझ जाओगे, जिनकी एंट्री भी शो में थोड़ी लेट है, लेकिन जितनी भी है वो अपनी प्रेजेंट छोड़ने में पूरी तरीके से कामयाब होती है। इसके अलावा बाकी दूसरे एक्टर जैसे कि मैंने कहा अपने रोल को पहले से भी और भी काफी ज्यादा बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें कई लोग पास होते हैं तो बहुत सारे फेल भी। और इसी फेलियर में नाम रसिका दुग्गल के साथ साथ आदिल हुसैन का निकल कर आएगा, जिनके कैरेक्टर को बस वो कहते हैं ना फिलिंग द ब्लैंक्स की तरह इस सीरीज में डाल दिया गया है, ताकि वो लोग इस शो में जगह भरने का काम करें। इसके अलावा शो का प्रोडक्शन तो टॉप नॉच है ही, जिस कारण से आपको शो की सिनेमेटोग्राफी, कलर करेक्शन, फोटो से लेकर सेट डिजाइनिंग, काफी साइलेंट लेकिन टेंस बीजीएम के साथ साथ एक अच्छा शो ही प्रोवाइड किया जा रहा है। क्योंकि पहले पार्ट ने जो झंडे गाड़े थे एमी अवार्ड्स में, उसी से शो के क्रिएटर्स इतने ज्यादा एब्जॉर्ब होकर सीधे इसके सीजन टू पर काम शुरू कर चुके थे। लेकिन कहानी का जो बेस था उसी से इस शो की कमर भी टूटती है, जिसमें कई सारे पॉइंट्स को घुसाकर किसी तरीके के डायरेक्शन को क्रिएट करने की कोशिश की जाती है, खास करके ट्राइब्स वाला वो एंगल जिसकी शुरुआत तो अच्छे तौर पर की जाती है, लेकिन बिना सर पैर के जो स्टोरी खत्म हुई है उसे देखकर बस ऐसा ही लगता है कि क्रिएटर्स शायद उन ट्राइब्स के बारे में बात करना ही भूल गए जिसे उन्होंने शो का अहम मुद्दा बनाया था। और फिर आते हैं कॉप के अच्छे और बुरे साइड पर, तो उसे भी ये शो पहले तो बहुत ही अच्छी तरीके से फोकस कर कर दिखाने की कोशिश करता है, बट बाद में वो भी पेस अपनी पकड़ छोड़ देती है। इसके अलावा कैरेक्टर की बैक स्टोरी तो है ही, जिन्हें बेमतलब का इस शो में डालकर जबरदस्ती का हमारा टाइम वेस्ट ही किया गया है। और फिर वकील के एंगल की भी बात करें तो वो कहानी भी कहीं आगे नहीं बढ़ती और ना ही माँ बेटी की रिलेशनशिप, जिसे जैसे कि मैंने कहा इस शो में हमारा टाइम वेस्ट करने के लिए डाला गया है। क्योंकि अगर देखा जाए तो ट्राइब्स के एंगल पर एक पूरा अलग शो बनाया जा सकता था, बट अनफॉर्चुनेट netflix इंडिया वालों ने उस अपॉर्चुनिटी को भी मिस कर दिया है। और साथ ही साथ दिल्ली क्राइम के सीजन वन के उस चार्म को भी जो सीजन टू किसी भी एंगल से कैरी नहीं करता। जबकि अगर देखा जाए तो इसी नाम को लेकर या फिर इससे किसी अलग सिटी के नाम को लेकर आप किसी भी केस को उजागर कर कर बता सकते थे जिसमें केस इंपॉर्टेंट है और उससे हैंडल कर रहे एक्टर्स। लेकिन यहाँ पर जो पहले सीजन में मेकर्स ने अपना डिसीजन लिया था इन एक्टर्स को लेकर, वो लोग उसी पर अड़े रह गए, जिस कारण से उन्हें स्टोरी में कुछ भी नया करने के लिए नहीं मिला, या फिर जो कुछ भी मिला वो क्राइम पेट्रोल से थोड़ा बहुत मिलता जुलता है, या फिर कहूँ पूरी तरीके से। खैर, लेकिन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है जिसमें आपकी राय तो डिफरेंट हो ही सकती है, क्योंकि इन सब के चलते season two up to the mark बिल्कुल भी नहीं है। हालांकि बाकी दूसरी ऑडियंसेस के लिए ये एक ठीक ठाक सा वन टाइम सा शो माना जाएगा, जिसके हिसाब से अब इस शो को कैटेगरी वाइज बांटा जाए तो मास ऑडियंस के लिए तो इस शो में इंग्लिश के पहले सीजन की तरह कई सारे पोर्शंस को भरकर इस शो को ही उनसे डिस्कनेक्ट करवा दिया गया है, जिस कारण से उनकी नजर में इसी इंग्लिश के चलते अनफॉर्चुनेट ये शो बी माइनस की कैटेगरी डिजर्व करेगा। और जिन मास ऑडियंस को इंग्लिश समझ आती है उन्हें ये शो कहीं ना कहीं बी प्लस की कैटेगरी का लगता है। जिसके बाद बात करें क्रिटिक्स की, तो क्रिटिक्स का प्यार पहले सीजन की तरह इस सीजन को भी मिला है। It means कि क्रिटिक्स की नजर में ये शो ए माइनस की कैटेगरी डिजर्व करता है। बाकी बात करें मेरी, तो मैं इस शो को सिंपली बी की कैटेगरी में रखूंगा, जिसके सारे पॉइंट्स को मैंने इस वीडियो में क्लियर कर दिया है। बाकी बचे आप, यानी कि आपकी राय जो आप मुझे इस वीडियो के कमेंट में लिखकर बता सकते हो कि आप असल में मेरी इन बातों से कितने ज्यादा सहमत हो, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा वक्त है इस छोटी सी वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। बाकी मैं हूं अजीज, मिलूंगा आपसे जल्द ही दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.